हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग UPSC Prelims 2021 के Modern History सेक्शन को देखेंगे और देखते हैं कि इनमें से कितने क्वेश्चन Spectrum से लगे हैं। तो इस साल Modern History से टोटल 8 क्वेश्चंस हैं। पहले क्वेश्चन में पूछ रहा है कि शाहनवाज खान, प्रेम कुमार सहगल और गुरबख्श सिंह ढिल्लों ये किसको बिलोंग करते थे। इसका आंसर आपको सिंपली चैप्टर 24 Spectrum में मिल जाएगा। चैप्टर है पोस्ट वॉर नेशनल सिनेरियो। यहाँ पर साफ तौर पर लिखा हुआ है कि ये सारे लोग जो हैं इंडियन नेशनल आर्मी को बिलोंग करते थे। तो इस क्वेश्चन का आंसर है डी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर पूछ रहा है कि फर्स्ट क्वार्टर ऑफ सेवनटीन सेंचुरी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने फैक्ट्री कहाँ पर लगाई थी। तो इसका आंसर भी आपको Spectrum में मिल जाएगा चैप्टर 3 में, जो है advent of Europeans in India. यहाँ पर क्लियरली मेंशन किया गया है बरूच को, तो इसका आंसर होगा 1 ओनली। क्वेश्चन नंबर 3 में पूछ रहा है कि इनमें से कौन बेथ्यून फीमेल स्कूल से एसोसिएटेड था। तो ये भी Spectrum में ऑलरेडी कवर्ड है। इसका आंसर है ईश्वरचंद विद्यासागर। इनफैक्ट हमने भी ईश्वरचंद विद्यासागर वाली वीडियो में इसको डिटेल में कवर किया था। इसके बाद हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दी हुई हैं। पहली है मॉन्टेगो कैम्सफोर्ड रिफॉर्म 1919 से रिलेटेड और दूसरी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से रिलेटेड। तो ये जो पहली स्टेटमेंट है ये रॉन्ग है, बट इसके बारे में आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड कहीं नहीं मिलेगा। बट हमने अपनी एक वीडियो में ये कवर किया था।
अब ये तो हुई लीडर्स की बात, बट इन लीडर्स को वोट कौन करेगा, यानी वोटर्स की भी बात कर लेते हैं। बेसिकली 1935 से पहले बहुत ही लिमिटेड लोगों के पास वोट करने के अधिकार हुआ करते थे, लेकिन अब एक्ट ऑफ 1935 के बाद अराउंड 3 करोड़ लोगों को वोट करने के राइट्स दे दिए गए, जो कि टोटल पॉपुलेशन के 14% थे।
तो इस वीडियो के बेस पर आप देख सकते हैं कि 1935 के बाद भी इंडिया के पास सिर्फ 14% लोगों के पास ही वोटिंग का अधिकार था। तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि सारी की सारी विमेन जो कि 21 ईयर्स से ऊपर हैं उनको वोटिंग का अधिकार 1919 के बाद ही रिकमेंड हो गया हो। तो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। अब अगर हम लोग सेकंड स्टेटमेंट को देखें तो Spectrum के बेस पे ये नहीं कहा जा सकता कि क्या ये स्टेटमेंट सही है या गलत, बट हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वाली वीडियो में हमने क्लियरली मेंशन किया था कि विमेन को रिजर्व सीट्स दी गई थी, आप देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में कम्युनल रिप्रेजेंटेशन को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के मुकाबले और ज़्यादा बढ़ा दिया गया। यहाँ पर मुस्लिम, सिख और यूरोपियंस के साथ साथ लेबर्स, लैंडलॉर्ड और वुमेन्स को भी सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया। तो इसके बेस पर हम कह सकते हैं कि जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो रॉन्ग है और सेकंड स्टेटमेंट ही करेक्ट है। तो आंसर हो गया बी। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे पूछ रहा है कि 8 अगस्त 1942 को इंडियन हिस्ट्री में इनमें से कौन सी इवेंट हुआ था। तो इसके बारे में Spectrum के चैप्टर 23 क्विट इंडिया मूवमेंट में साफ तौर पर लिखा हुआ है कि 8 अगस्त 1942 को क्विट इंडिया मूवमेंट का रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया था एआईसीसी में।
तो इसका आंसर सही हुआ ए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6। पहली स्टेटमेंट है कि निज़ामत ऑफ आरकोट इमर्ज हुई थी क्या हैदराबाद स्टेट से। सेकंड स्टेटमेंट है कि मैसूर किंगडम विजयनगर एम्पायर से इमर्ज हुआ था क्या। और थर्ड स्टेटमेंट ये है कि क्या अहमद शाह दुरानी ने जो टेरिटरीज ऑक्यूपाई की थी उससे रोहिलखंड किंगडम बना था क्या। तो इन तीनों स्टेटमेंट में से अगर हम लोग स्टेटमेंट 2 की बात करें तो ये स्टेटमेंट हमें साफ तौर पर Spectrum में मिल जाती है एंग्लो मैसूर वॉर्स वाले चैप्टर्स में। बट स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 3 के बारे में कुछ पता नहीं चलता। और स्टेटमेंट 2 जो है वो हमारी वीडियो में भी ऑलरेडी कवर्ड है, आप एक बार देख सकते हैं। इसके कुछ टेरिटोरियल एरियाज़ को तो डेक्कन सल्तनत ने कैप्चर कर लिया और बचा कुचा विजयनगर एम्पायर अब छोटे-छोटे किंगडम्स में टूटना शुरू हो गया। और ऐसे में 1612 में एक हिंदू किंगडम इमर्ज हुआ मैसूर रीजन में। यहाँ पर वुदियार डायनेस्टी का राज था। इसके अलावा स्टेटमेंट 1 जो है इसको भी हमने अपनी वीडियो में कवर किया है।
मुगल एम्पायर को कमज़ोर पड़ता देख कई सारी प्रोविंसेस के गवर्नर्स ने खुद को प्रोविंस का निज़ाम घोषित कर दिया। ऐसे स्टेट्स को सक्सेसर स्टेट्स भी कहा जाता है। ऐसा ही एक सक्सेसर स्टेट था हैदराबाद, जहां के गवर्नर ने 1724 में अपने आप को हैदराबाद का निज़ाम घोषित कर लिया और टाइटल लिया निज़ामुल मुल्क आसफ जहाँ फर्स्ट का। हैदराबाद के आसपास और भी सूबे थे जिन पर मुगल काल में डेप्यूटी गवर्नर्स नियुक्त हुए थे और जो आसफ जाह फर्स्ट को रिपोर्ट करते थे। ऐसा ही एक सूबा था कार्नेटिक। कार्नेटिक में उस समय डेप्यूटी गवर्नर थे मोहम्मद सैयद। आसफ जाह फर्स्ट ने उसे कार्नेटिक का नवाब बना दिया और टाइटल दिया सादतुल्लाह खान फर्स्ट का। इस तरह हैदराबाद में आसफ जाही डायनेस्टी की शुरुआत हुई और कार्नेटिक में नव्यत डायनेस्टी की।
तो इन दोनों videos के बेस पर आप ये कह सकते हैं कि स्टेटमेंट 1 और स्टेटमेंट 2 दोनों करेक्ट हैं। इसका मतलब आंसर हुआ ए, 1 एंड 2। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है with reference to Madanapalle of Andhra Pradesh, which one of the following statement is correct. अब यहाँ पर ये थोड़ा बाउंसर क्वेश्चन है, ये आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा, लेकिन अगर आप इंटरेस्ट रखते हैं किसी चीज़ को बहुत ज़्यादा डिटेल में पढ़ने में, अगर आपने नेशनल एंथम को डिटेल में पढ़ा होगा कभी विकीपीडिया पे, तो आपको ये इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। इसका आंसर सी है। इसके अलावा जो लास्ट क्वेश्चन UPSC Prelims 2021 में पूछा गया है वो है सॉन्ग्स फ्रॉम प्रिजन, जो कि एक ट्रांसलेशन है इंडियन रिलीजियस लिरिक्स की इंग्लिश में, इसके साथ कौन एसोसिएटेड है? तो इसका आंसर है गांधी जी। बट ये भी किसी आपको बुक में या फिर इवन हमारी videos में भी नहीं मिलेगा। तो ये थे 8 क्वेश्चन जो UPSC Prelims 2021 में पूछे गए हैं। तो I think अगर आप Bookstawa के साथ जुड़े हुए हैं और Spectrum को भी रेफर करते हैं तो 8 में से 6 क्वेश्चंस तो आप इजीली कर पाए होंगे। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.